नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh के विदिशा जिले के गंजबासौदा में कल एक बेहद दर्दनाक हादसा हुआ। कुआँ धंस जाने से 30 से 40 लोग उस कुएँ के मलबे में फंस गए। एक बच्चे की जान बचाने के लिए वहाँ पर लोग पहुँचे और एक के बाद एक सभी इस हादसे का शिकार हो गए। 24 घंटे से ज़्यादा समय तक रेस्क्यू चला और इस रेस्क्यू को 24 घंटे बाद ख़त्म किया गया। टीम ने कुएँ के मलबे में दबे सभी 11 लोगों के शव, 11 लोगों की इस हादसे में मौत हो गई। 11 लोगों के शव बाहर निकाले और 31 लोग कुएँ के मलबे में फंसे हुए थे। 20 लोगों की जान बचाई जा चुकी है और इन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। बेहद दर्दनाक हादसा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस हादसे में दुख व्यक्त किया है। अधिकारी, कर्मचारी सभी लोग रेस्क्यू जब तक चलता रहा मौके पर मौजूद रहे और 11 लोगों के शव यहाँ से निकाले गए हैं। जिस बच्चे को बचाने के लिए भीड़ इकट्ठा हुई थी, जिस बच्चे को बचाने के लिए लोग कुएँ के पास पहुँचे थे, 10 साल के बच्चे रवि का शव सबसे आखिरी में मिला, जिसे बचाने की कोशिश में यह हादसा हुआ था। हादसे में एक पिता पुत्र समेत 11 लोगों की मौत हो गई है। गुरुवार शाम साढ़े छह बजे का ये हादसा था। जैसे ही सूचना लगी पुलिस प्रशासन मौके पर पहुँचा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान एक्टिव हो गए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पूरी नजर बनाए हुए थे इस पूरे घटना में। परिजनों का काफी आक्रोश इस दौरान देखा गया और रेस्क्यू चलता रहा लगातार जब तक पूरे लोगों को बाहर नहीं निकाला गया। 11 लोगों की इसमें मौत हो गई है और इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस पूरे हादसे में दुख व्यक्त किया है। उन्होंने हादसे को लेकर ट्वीट किया, मृतकों के परिजनों के लिए दो-दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता की घोषणा की है और 11 शव निकाले जा चुके हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन 27 घंटे बाद, एग्जैक्टली 27 घंटे बाद ये बंद किया गया। ट्वीट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लिखा कि Madhya Pradesh के विदिशा में हुए हादसे से दुखी हूं, शोक संतप्त परिवारों के प्रति मेरी संवेदनाएं। जान गंवाने वालों के परिजनों को पीएमएनआरएफ की तरफ से दो-दो लाख रुपए दिए जाएँगे। यह हादसा काफी ज्यादा दर्दनाक था। एक छोटे से बच्चे को बचाने के लिए जब लोग कुएँ के पास पहुँचते और वो खुद एक बड़े हादसे का शिकार हो जाते हैं। 11 लोगों की इसमें मौत हो गई है। पूरा जो प्रशासनिक अमला था, सरकार, सब अलर्ट मोड पर आ गए और लगातार रेस्क्यू चलता रहा। 27 घंटे ये रेस्क्यू चला, रेस्क्यू ऑपरेशन 27 घंटे के बाद जब सभी लोगों को बाहर निकाल लिया गया तब रेस्क्यू को बंद किया गया है।